Hello everyone, welcome to my channel Smartiee zone for smart answer. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर bihar STET के बारे में। कुछ फेक न्यूज़ेस जो वायरल हो रहे हैं तो उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे और साथ ही साथ यहाँ पर बात करेंगे जो स्टूडेंट के लाइफ के साथ जो खिलवाड़ हुआ है उसके बारे में, और पूरी सच्चाई यहाँ पर मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। जो एग्ज़ाम जो रद्द की गई है उसकी पूरी सच्चाई बताने की कोशिश करूँगा। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसको मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर बात करेंगे हम लोग bihar STET की जो री एग्ज़ाम की बात चल रही है वो कब तक होगा उसके बारे में भी यहाँ पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक जरूर से करना और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों में, और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो गाइस शुरू करते हैं। अब सबसे पहले इस इंपॉर्टेंट टॉपिक पे मैं बात करना चाहूँगा, ठीक है, जहाँ पर दो लाख स्टूडेंट की लाइफ के साथ, लगभग लगभग दो लाख स्टूडेंट की लाइफ के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। आपके एग्ज़ाम को रद्द करा दिया गया, ठीक है। और यहाँ पर रीज़न क्या दिया गया कि आपके एग्ज़ाम में यहाँ पर धांधली हुई, चोरी चला, बहुत कुछ यहाँ पर रीज़न दिया गया कि सेंटर पर हंगामा हुआ। पूरे पाँच महीने बाद, ठीक है, पूरे पाँच मंथ बाद यहाँ पर ये बात समझ में आई कि यहाँ पर चोरी चला है, ठीक है। पूरे पाँच मंथ बाद आपके आंसर की रिलीज़ कर दिए गए, आपके यहाँ पर रिज़ल्ट डेट यहाँ पर रिलीज़ कर दिए गए, बोला गया पंद्रह मई से पहले आपके रिज़ल्ट आएंगे। और जब यहाँ पर केस की सुनवाई हुई, ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर को ध्यान से समझना, केस की सुनवाई हुई तो वहाँ पर एडवोकेट ही नहीं थे, ठीक है, एडवोकेट थे ही नहीं यहाँ पर केस लड़ने के लिए, सुनवाई थी और एडवोकेट वहाँ पर नहीं गए कोर्ट में। अब बताओ, बाईस मई तक यहाँ पर डेट दिया गया, ठीक है, बाईस मई का यहाँ पर डेट दिया गया और बाईस मई से पहले कोर्ट ने यहाँ पर रद्द नहीं किया आपका एग्ज़ाम, बिहार बोर्ड ने खुद आपका यहाँ पर एग्ज़ाम को रद्द कर दिया। इसका जो इतना कुछ हुआ, इसका सारा कंक्लूजन यहाँ पर अगर निकाला जाए, एक कंक्लूजन अगर निकाला जाए तो क्या समझ में आता है? एक ही चीज़ समझ में आती है, ये जो कुछ भी हो रही है ये स्टूडेंट के लाइफ के साथ खिलवाड़ हो रहा है। यहाँ पर गवर्नमेंट कुछ नहीं समझ रही है स्टूडेंट के लाइफ को, ये समझ रहा है कि बस हमें यहाँ पर रिक्रूटमेंट लाना है और यहाँ पर फंसा के रखना है स्टूडेंट को, ठीक है। अगर यहाँ पर दो लाख स्टूडेंट एग्ज़ाम दे रहे हैं तो उनके एक साल हमें बर्बाद करने हैं, पहले उसका इस एग्ज़ाम को कैंसिल कर देना है, फिर अगले एक साल बर्बाद कर रहे हैं, तो ऐसे करके आपके बहुत सारे साल यहाँ पर बर्बाद किए जा रहे हैं। गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत दिनों यहाँ पर स्टडी करना पड़ता है, पढ़ाई करना पड़ता है, उसके बाद जाकर यहाँ पर हम लोग एग्ज़ाम देने जाते हैं और बहुत मुश्किल से एग्ज़ाम अच्छा जाता है। जब एग्ज़ाम अच्छा जाता है, आंसर किया आता है, सब कुछ हो जाता है, उसके बाद आपका एग्ज़ाम जब रद्द हो जाता है तो उस सिचुएशन को एक स्टूडेंट ही समझ सकता है। ये नहीं समझ सकते ना ना बिहार बोर्ड वाले समझ सकते हैं, ना ही यहाँ पर गवर्नमेंट समझ सकती है। तो इस सच्चाई को आप ध्यान से देखो कि अगर एग्ज़ाम रद्द करना था तो पाँच महीने टाइम लग गए यहाँ पर एग्ज़ाम रद्द करने में, इतना टाइम लगा समझने में। और यहाँ पर अगर केस हार जाते, कोर्ट में जाते, केस हार जाते तो एक पॉइंट बनता था एग्ज़ाम को रद्द करने का, पर यहाँ पर ना केस हारे हैं अभी तक, यहाँ पर बहस ही नहीं की गई है तो केस क्या हारेंगे, ठीक है, हेयरिंग ही नहीं हुई तो केस क्या हारेंगे। बाईस मई को यहाँ पर सुनवाई, अब इस सुनवाई का कोई मतलब ही नहीं रह गया। पहले यहाँ पर यहाँ पर बोला गया कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया, तो जब आपने पहले एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया तो अब तो कोर्ट का फैसला कोई यहाँ पर मायने ही नहीं रखता, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये एक साजिश है जिसके तहत स्टूडेंट की लाइफ के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। और आप सभी लोगों को भी पता होगा, ठीक है, जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर एग्ज़ाम दिए, आप लोग बच्चे नहीं हो, आप लोग सब समझते हो कि यहाँ पर क्या चल रहा है। तो गवर्नमेंट की तरफ से तो अभी तक मैं क्या बोलूँ, गवर्नमेंट ने यहाँ पर क्या किया मुझे कुछ समझ ही नहीं आया कि ऐसा आखिरकार हुआ क्यों। अगर आपको एग्ज़ाम रद्द करना था तो बहुत पहले रद्द कर सकते थे। पंद्रह मार्च को रिज़ल्ट आने वाला था, पंद्रह मार्च से पहले रिज़ल्ट आने की यहाँ पर घोषणा की गई थी पंद्रह मार्च को। अट्ठाईस जनवरी को आपका एग्ज़ाम हुआ, पूरे पाँच महीने लेने के बाद एग्ज़ाम को बोर्ड ने खुद रद्द कर दिया, ना कि यहाँ पर केस आ रहे बोर्ड ने खुद ही रद्द कर दिया। लो भाई एग्ज़ाम तुम्हारा रद्द हो गया, फिर से इसको कंडक्ट कराया जाएगा। हम लोग फिर से देखेंगे कि स्टूडेंट कितने, मतलब उनके अंदर टैलेंट है, यहाँ पर कितना नंबर ऑफ़ स्टूडेंट यहाँ पर शामिल होते एग्ज़ाम में, सब कुछ फिर से देखेंगे, उसके बाद ही आपका यहाँ पर रिज़ल्ट आएगा। तो ऐसे जो हो रहे हैं स्टूडेंट के साथ, उसके पीछे जो रिस्पॉन्सिबल कुछ लोग हैं, ये सिर्फ गवर्नमेंट की गलती नहीं, ये सिर्फ बोर्ड की गलती नहीं है, यहाँ पर कुछ ऐसे लोग भी हैं जो इस जिनके कारण ये सब हो रहा है, ठीक है। कुछ ऐसे लोग इसमें शामिल हैं जो ये सब करवा रहे हैं और हो रहा है। तो आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है। तो जो लोग भी यहाँ पर जानते हैं ऐसा क्यों हो रहा है, वो लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि लोगों को यहाँ पर पता चल सके क्यों हो रहा है। और आप भी बताएं कि आपकी क्या राय है यहाँ पर, गवर्नमेंट की गलती है या बोर्ड की गलती है, ठीक है। आप लोग भी बता सकते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। तो चाहता हूँ मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट हो कि किसकी गलती है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करते हैं। ये तो पूरी सच्चाई के बारे में मैंने बता दिया कि रीज़न क्या दिया गया था यहाँ पर एग्ज़ाम रद्द होने का, और एग्ज़ाम रद्द हुआ तो कैसे कैसे हुआ, सब कुछ मैंने आपको बताया, ठीक है। अब कुछ यहाँ पर वायरल न्यूज़ के बारे में बात करते हैं जो कि यहाँ पर बिहार एस को लेकर है। सो ये देख सकते हो बिहार एस को लेकर कुछ यहाँ पर वायरल न्यूज़ है। देखो अब जैसे यहाँ पर आ, मुद्दा कोई उठता है, ठीक है, मान लो आपका एग्ज़ाम होने वाला है, तो यहाँ पर जो वायरल न्यूज़ वाले होते हैं वो पहले से प्रिपेयर रहते हैं, ठीक है। कल यहाँ पर एग्ज़ाम कैंसिल होने का नोटिस आया और देखो आज ही यहाँ पर इन लोगों ने री एग्ज़ाम का डेट भी डिक्लेयर कर दिया, ठीक है, आप देख सकते हो। तो री एग्ज़ाम का यहाँ पर डेट भी डिक्लेयर कर दिया गया है। यहाँ पर ऑफिशियल कोई अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। देखो यहाँ पर क्या लिखा है, चौबीस जून से अट्ठाईस जून के बीच आपके यहाँ पर एग्ज़ाम करवाई जा सकती है। और यहाँ पर सारे स्टेट गवर्नमेंट ने ये यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया था कि जून तक, ठीक है, जून तक कोई भी एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कराई जाएगी।
लॉकडाउन की जो चल रही है उसके कारण पहले यहाँ पर सब कुछ अनाउंस हो चुका है कि जून तक कोई भी यहाँ पर एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं होगी। और कोरोना वायरस जैसे बढ़ रहा है तो यहाँ पर जून तक एग्ज़ाम कंडक्ट कराने की कोई पॉइंट ही नहीं बनती, ठीक है। आप देख सकते हो। तो इन सारे न्यूज़ को आप सीरियसली मत लो, क्योंकि जब भी यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी तभी यहाँ पर कोई भी न्यूज़ आप सच मानो उसको, ठीक है। तो अभी कोई भी ऐसे ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आई है। अगर इसके रिगार्डिंग कोई यहाँ पर नोटिफिकेशन आता तो मैं आपको ज़रूर से बता दूँ कि आपके री एग्ज़ाम कब होने वाले हैं, री एग्ज़ाम के डेट आ चुके हैं, ये सब मैं आपको ज़रूर से बताता, ठीक है। तो अभी यहाँ पर री एग्ज़ाम नहीं होने वाला है, आप देख सकते हो। अभी लॉकडाउन चल रहा है तो आप जून में मान के चलो कि आपकी एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं होगी, ठीक है। जुलाई में हो सकती है मे बी, अगर कोरोना वायरस का इफेक्ट कम रहा, अब तो कोरोना वायरस का बहाना आ चुका है, उसका आचार संहिता भी आएगा, तो बहुत सारे चीज़ें यहाँ पर आप खुद ही समझ जाओ कि आपके एग्ज़ाम कब होने वाले हैं, बहुत सारी चीज़ है। और देखो जैसे यहाँ पर नोटिफिकेशन आती है ऑफिशियल में ज़रूर से आपको अपडेट करूँगा क्या क्या नोटिफिकेशन आई है। तो जो लोग भी वो न्यूज़ देखकर यहाँ पर सोच रहे हैं कि री एग्ज़ाम होने वाला है तो उसकी प्रिपरेशन अभी से शुरू कर दें, तो मैं आपको बता दूं कि वो एग्ज़ाम री एग्ज़ाम का जो नोटिस वहाँ पर देखा आपने या जो न्यूज़ देखा आपने वो फेक है, ठीक है। तो उस पर आप ज़्यादा यहाँ पर ट्रस्ट ना करें। और भी सारे न्यूज़ेस बन रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर स्टूडेंट ने यहाँ पर आत्महत्या कर लिया, सुसाइड कर लिया, बहुत सारे न्यूज़ेस आ रहे हैं फेक न्यूज़ेस, तो उन सारे न्यूज़ेस पर बिलीव ना करें, ठीक है। जैसे ही उस सारे न्यूज़ यहाँ पर वायरल हो रहे हैं, आप देख सकते हो। जैसे ही यहाँ पर नोटिफिकेशन आया था बिहार स्टेट न्यूज़ जो आपका एग्जाम वो कैंसिल हो चुका है, तब से ये सारे न्यूज़ेस वायरल हो रहे हैं, ठीक है। और बहुत तेज़ी से वायरल हो रहे हैं, सब व्हाट्सएप ग्रुप में सब जगह उसको शेयर कर रहे हैं। तो उन सारे न्यूज़ पर ज़्यादा यहाँ पर ध्यान ना दें। जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा हम लोग जरूर आपको यहाँ पर अपडेट कर देंगे, ठीक है। और बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन कि सर एग्ज़ाम होगा तो कैसे प्रिपरेशन करें, बहुत सारे लोग कमेंट भी कर रहे थे। तो अभी इसके बारे में मेरे हिसाब से सोचना थोड़ा सा ये रहेगा, क्योंकि देखो अभी केस होना बाकी है, ठीक है। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी जो वापस से गवर्नमेंट के ऊपर केस करने जा रहे हैं इस एग्ज़ाम को रद्द ना कराने के लिए, ठीक है। तो अभी बहुत कुछ बाकी है यहाँ पर होना। और अगर आपका री एग्ज़ाम होता भी तो आपको प्रिपरेशन अगर करना है तो आप सिर्फ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से कर सकते हो, ठीक है। वापस से आपको उतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर जिनका एग्ज़ाम ऑलरेडी अच्छा गया था उनके लिए और भी ईजी होने वाला है आगे जो भी एग्ज़ाम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना और कोई भी न्यूज़ आए तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर से करें कि आपकी क्या सोच है, किसकी वजह से ये एग्ज़ाम रद्द हुआ है और कौन-कौन से इंसान रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए, तो ज़रूर से कमेंट करना कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो गाइज़ मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.